हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार rajasthan के अंदर आई हुई वैकेंसी lab Assistant यानी प्रयोगशाला सहायक के लिए आप सभी लोगों के लिए लगातार फिजिक्स की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। और हमारे देखते ही देखते दोस्तों, आज तक, आज दिनांक 28 मई तक अगर हम देखें तो 8 टॉपिक हम जो है सिलेबस का कंप्लीट कर चुके हैं। जैसे दृढ़ पिंड गति की कंप्लीट है हमारा, यूट्यूब के ऊपर आप जाकर के देख सकते हैं। उष्मा गति की, दोलन, तरंगे, स्थिर वैद्युतिकी, विद्युत धारा, प्रकाशिकी और अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिकी। और आज हम जो नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है हमारा न्यूक्लियाई। आज हमारा कौन सा टॉपिक है? न्यूक्लियाई, यानी कि नाभिक के बारे में हम बात करने वाले हैं। और जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, पहले हम सिलेबस डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हमारे सिलेबस में पॉइंट मेंशन है मास डिफेक्ट। मास डिफेक्ट यानी कि द्रव्यमान क्षति, और फिर है न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी यानी नाभिकीय बंधन ऊर्जा, और फिर है nuclear fission and nuclear fusion यानी नाभिकीय विखंडन और संलयन। तो हमें इस के अंदर केवल और केवल चार टॉपिक पढ़ने हैं। कौन-कौन से? तो सबसे पहले हमें पढ़ना है मास डिफेक्ट यानी कि द्रव्यमान क्षति के बारे में पढ़ना है, और उसके बाद में हमें पढ़ना है न्यूक्लियर बाइंडिंग एनर्जी के बारे में। उसके बाद में थर्ड टॉपिक है हमारा न्यूक्लियर फिजन, और फोर्थ टॉपिक हमारा रहेगा न्यूक्लियर फ्यूज़न। अगर मैं इन चारों को सिर्फ एक दिन का एक वीडियो भी बनाकर डालूं और एक एक टॉपिक को एक एक दिन में भी कंप्लीट करें तो ये हमारा चार दिन में कंप्लीट हो जाएगा। कितने दिन में? चार दिन में ही कंप्लीट हो जाएगा। और एक दिन का हमारे हाइड्रोजन परमाणु मॉडल है, और अगर क्वेश्चंस के साथ में प्रैक्टिस करेंगे तो हम इसके अंदर दो दिन मान लेते हैं। तो अब हमारा सिलेबस अगर हम देखें दोस्तों तो कितना रहा है, केवल इसमें दो दिन मान लो, बस दो दिन मैक्सिमम है। तो चार और दो छः दिन का ही आपके सिलेबस रहा है। और आज दिनांक है अट्ठाईस मई, मैं जब वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तब, ठीक है। और अट्ठाईस मई से अगर हम देखें तो देखिए संडे के दिन हमारी क्लास होती नहीं है, यानी उनतीस को होगी नहीं। अट्ठाईस की आप क्लास देख चुके होंगे। अब बची क्या, तीस, इकतीस, एक, दो, तीन और चार, यानी चार या पाँच जून को आपका यूट्यूब के ऊपर फिजिक्स का पूरा कोर्स आप लोगों को मिल चुका होगा।
तो आप लोगों को मेरी ओर से रिक्वेस्ट है कि जो मैंने एक स्ट्रेटजिक वीडियो बनाया है उसके अकॉर्डिंग आप इन सभी वीडियोस को, जितने भी टॉपिक है इन टॉपिक्स की हर एक टॉपिक की वापस सभी वीडियोस को देखें और फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस में लग जाएं। उनको एक बार दो की स्पीड से, तीन की स्पीड से, जितनी भी स्पीड से देखना है ज़रूर देखें। देखें इसलिए ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट कहीं रह गए होंगे, कुछ फॉर्मूले रह गए होंगे तो वो रिवीजन हो जाएगा और आपका जो है एक एग्ज़ाम टाइम से पहले आपका पूरा कंप्लीट सिलेबस एक बार रिवाइज हो जाएगा। और एक भी वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं है, सभी वीडियोस मैक्सिमम से मैक्सिमम एक वीडियो होगी तो डेढ़ घंटे की, उससे ज़्यादा एक भी वीडियो नहीं है, सभी आधे घंटे, पैंतालीस मिनट, चालीस मिनट। तो मतलब अगर हम देखें तो उनको जल्दी से आप पूरा कर सकते हो, एक एक दिन में आप एक एक टॉपिक को ईजीली कंप्लीट कर सकते हो फिजिक्स के अंदर तो। ठीक है, चलिए तो अब हम बात करते हैं हमारे नाभिक टॉपिक से आए हुए प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस की, कि हमें इस टॉपिक में कैसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें तो हमारा ये देखिए 2016 के ही मिले हैं पेपर मुझे, ठीक है। 2018 के क्वेश्चन मैंने नहीं लाए हैं, वो पेपर अभी इसमें डाउनलोडेड नहीं था तो मैंने जल्दी में सिर्फ 16 के ही क्वेश्चन डाल दिए। हालांकि 16 और 18 में क्वेश्चन सेम ही टाइप के थे तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे क्वेश्चन आते हैं। 16 में देखिए क्वेश्चन पूछा गया है न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और हीलियम, इनके द्रव्यमान जो है नाभिक के वो दे रखे थे हमें, ये, ये और ये। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है, यानी कि एनर्जी यहाँ पर डेवलप होगी या एनर्जी आपको देनी पड़ेगी, ऐसा क्वेश्चन था। ये फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, मैं अभी आके आपको इसका डायरेक्ट फार्मूला बताने वाला हूँ। फिर आ जाता है 60 नंबर पे क्वेश्चन था आपके कि 92 यूरेनियम 235 उसका मास है, वो एक न्यूक्लियर फिजन के अंदर जा रहा है तो बन जाता है मॉलिब्डेनियम, जीनोनियम और दो न्यूट्रॉन। तो आपको बताना था कि जब ये विखंडन हो रहा है तो इस विखंडन के अंदर एक ग्राम अगर यूरेनियम को हम विखंडित कर रहे हैं तो कितनी ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है। चलिए, तो ये इसी टाइप का क्वेश्चन हुआ, इसी फॉर्मूले पे बेस है। और थर्ड क्वेश्चन है आपके कि two hydrogen one, two hydrogen one यानी ड्यूटेरियम ड्यूटेरियम मिलते हैं तो आपका हीलियम बन रहा है, तो आपको एनर्जीज भी दे रखी है। अब ये कह रहा है कि ये क्रिया पॉसिबल है, अगर क्रिया पॉसिबल नहीं है तो ऑप्शन एक, अगर पॉसिबल है तो आप बताइए कि कितनी एनर्जी चाहिए, 23.6, 25.8 या 23.6 उत्सर्जित करेगा, देनी पड़ेगी या निकलेगी। इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए। तो आपने तीनों क्वेश्चंस के अंदर एक चीज़ देखी, क्या कि क्वेश्चन यही पूछा जा रहा है एनर्जी डेवलप हो रही है या एनर्जी रिलीज हो रही है। और दूसरी चीज़ आपको हीलियम, यूरेनियम, मोलिब्डेनम, जीनोम, इन सभी मतलब एटम्स के बारे में बेसिक जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब हम इस क्वेश्चन, इस चैप्टर की जो है पूरी शुरुआत करते हैं और इस चैप्टर में हम जानेंगे कि हमें जो है क्वेश्चन जो देखे अभी हमने ये तीन, इन टाइप के क्वेश्चंस कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो आप सबसे पहले हम बात कर रहे हैं न्यूक्लियाई यानी नाभिक की, ठीक है। तो आप टॉपिक डाल दीजिए नाभिक। और अभी थोड़ी देर आपको जो मैं कहानी सुनाने वाला हूँ उस कहानी को केवल आप सुनेंगे, कुछ भी अपना दिमाग नहीं लगाएंगे। मैं बेसिक चीज़ें कुछ बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों इस चैप्टर का जो बेसिक स्टार्ट होता है वो सन 1911 में स्टार्ट हो जाता है। कब? सन 1911 के अंदर, जब हमारे रदरफोर्ड ने, किसने दोस्तों? रदरफोर्ड नामक जो वैज्ञानिक थे, उन्होंने जब अल्फा कण का प्रकीर्णन करवा के एक एटम के ऊपर जो प्रयोग करा था, तो उस प्रयोग से इन्होंने क्या प्रतिपादित किया था, क्या इन्होंने किया था, इन्होंने क्या कहा था जब इनका प्रयोग कंप्लीट होता है उसके बाद, तो इन्होंने कहा था कि परमाणु के लगभग सेंटर के अंदर एक ऐसा गोला होता है जहां उसका पूरा पॉजिटिव चार्ज और उसका पूरा द्रव्यमान जो है वो केंद्रित है, और फिर उन्होंने इसका नाम दिया था केंद्र। तो इस अल्फा कण प्रकीर्णन से ही हमें पता चला था कि एक परमाणु के अंदर केंद्र भी होता है, ठीक। फिर हमने आगे आगे जैसे जैसे प्रयोग होते गए तो इस नाभिक के बारे में जो अंदर की जानकारी थी उसके बारे में भी पता लगने लगा। अब जैसे ही फिर हमने ये पढ़ लिया तो उसके बाद में हमारे दिमाग में आने लगा कि ये जो नाभिक है, इस नाभिक का संगठन कैसा है, ये नाभिक का आयाम कैसा होता है, इस नाभिक का स्थायित्व कैसे है, इसके अंदर अगर कोई बल लग रहे हैं तो वो नाभिक के बल कैसे हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में जो है पता लगाना शुरू किया गया। अब जब हमें ये केंद्र यानी नाभिक के बारे में जानकारी हो चुकी थी, इसके आयाम वगैरह के बारे में हम अभी आगे पढ़ने वाले हैं। जब इस नाभिक के बारे में जानकारी हो चुकी थी तो कुछ भारी कण थे, जैसे आपका यूरेनियम है, थोरियम है, ऐसे ही एटम आपके इस चैप्टर में यूज होने वाले हैं। तो ये जो आपका यूरेनियम है, थोरियम है, ऐसे जो परमाणु थे वो क्या कर रहे थे कि अपने अंदर से अल्फा, बीटा, गामा इस प्रकार की कुछ विकिरण थी, उनको खुद अपने आप ही स्वतः ही उत्सर्जित कर रहे थे। क्या कर रहे थे? उत्सर्जित कर रहे थे और खुद विघटित होते जा रहे थे। मतलब अपने परमाणु कोई पड़ा है, उस परमाणु में से देखिए, सपोज करिए ये एक परमाणु है जिसका नाम दे रहे हैं हम थोरियम। इस थोरियम में से कुछ ऐसे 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 बाहर निकल रहा है, दिखेगा नहीं हालांकि वो विकिरण होती है इसलिए, पर ऐसे ऐसे सपोज करिए निकल रहा है। और ये सपोज करिए है अल्फा या बीटा या गामा विकिरण।
ठीक है, तो एक एटम में से अल्फा बीटा गामा विकिरण निकल रही है, ठीक, निकल रही है, ठीक है भाई साहब। तो जब ये इसमें से जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है कि ये जो थोरियम है ये क्या होता जाएगा पीछे, ये विघटित होता जाएगा। क्या होता जाएगा? विघटित होता जाएगा, यानी कि टूटता जाएगा धीरे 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 धीरे। समझ में आई बात? तो ये क्या हो रहा है? विघटित हो रहा है। तो ये ऐसा होता गया। अब उसी समय जब ये प्रोसेस हो रहा था, ये हुआ लगभग 1896 के अंदर। तो 1896 के अंदर इस प्रोसेस को देखा एक वैज्ञानिक ने, और उन वैज्ञानिक महोदय का नाम था बेकेरल। क्या नाम था? बेकेरल। तो ये जो बेकेरल नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने इस जब परिघटना को देखा, इस फिनोमिना को देखा, तो इन्होंने इसका नाम क्या दे दिया? रेडियो एक्टिविटी। क्या नाम दे दिया? रेडियो एक्टिवता, ठीक है, रेडियो सक्रियता। तो इसका नाम दिया गया रेडियो एक्टिवता। समझ में आई बात? अरे आया समझ में कि नहीं? तो नाभिक से कैसे रेडियो एक्टिवता के बारे में बात आई और रेडियो एक्टिवता को किसने दिया? तो बेकेरल ने दिया था 1896 के अंदर, ठीक है। जब दोस्तों ये रेडियो एक्टिवता आने लगी तो हमें ऑब्वियस सी बात है, फिर धीरे धीरे इसमें समझ आया, जब प्रोसेस होता गया, आगे आगे बढ़ती गई ये परिघटनाएं, तो कि ये एक नाभिकीय परिघटना है, यानी ये एक न्यूक्लियर फिनोमिना है। ये कोई परमाणु जो है अपने आप नहीं कर रहा है, ये पूरा एक न्यूक्लियर फिनोमिना है, ये एक परिघटना है। तो फिर इस परिघटना के बारे में जो है आगे क्या होने लगी, रिसर्च होने लगी और इसके बारे में पढ़ा जाने लगा। और हमें इस चैप्टर के अंदर इस रेडियो एक्टिवता के बारे में ही, यानी ये जो नाभिकीय परिघटनाएं हुई है इनके बारे में ही स्टडी करनी है, ठीक है। समझ में आ गया? तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं वो आपके समझ में आ गया होगा। हम नाभिक की स्टडी हो चुकी थी, उसके बाद जो रेडियो एक्टिविटा हुई वो न्यूक्लियर प्रोसेस है, तो वो जो न्यूक्लियर प्रोसेस हो रहा है वो कैसे हो रहा है उसके बारे में हम जानकारी लेंगे। उससे पहले अब मैं जो है आपको कुछ छोटी-छोटी जानकारी आपके सामने रख देता हूं। तो हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज की ओर, और आप टॉपिक डालेंगे। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं नाभिकीय संरचना के बारे में। किसके बारे में? नाभिकीय संरचना यानी कि न्यूक्लियर स्ट्रक्चर के बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो दोस्तों न्यूक्लियर स्ट्रक्चर के अंदर अगर हम देखें तो आपने केमिस्ट्री में भी पढ़ा होगा कि जो एक परमाणु होता है उस परमाणु के पास में एक केंद्र है और उस केंद्र के अंदर क्या होता है, तो उस केंद्र के अंदर होते हैं आपके प्रोटॉन और आपका न्यूट्रॉन। क्या होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ठीक है, इसका भी एक एक्सेप्शन है, हाइड्रोजन अपवाद होता है, क्योंकि हाइड्रोजन के अंदर केवल प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन नहीं होता है। ठीक है, तो हाइड्रोजन अपवाद ये मैं लिख देता हूं। हाइड्रोजन क्या है? अपवाद है। ये बात आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है ना। तो हाइड्रोजन अपवाद है, इसको छोड़ करके अगर हम किसी भी परमाणु के नाभिक को देखेंगे तो नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उपस्थित होता ही है। अब दोस्तों ये प्रोटॉन और न्यूट्रॉन अगर उपस्थित है तो इनका कुछ न कुछ द्रव्यमान भी होगा ही होगा, बिल्कुल है। तो इनका आप द्रव्यमान याद कर लीजिए क्योंकि आगे हमारे कहीं ना कहीं काम आएगा। तो ये न्यूट्रॉन का जो द्रव्यमान है वो होता है one point six seven six two into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। ऐसे ही आपके प्रोटॉन का द्रव्यमान है वो भी इतना ही होता है, one point six seven four nine आ जाता है इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। ठीक है, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है उनका द्रव्यमान आप सभी लोगों को समझ में आ चुका होगा। अब ये जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है दोस्तों, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये इसके केंद्र में होते हैं। ठीक, चलो अब हम बात करते हैं, ये बात कर ली कि भाई एक परमाणु है, परमाणु के अंदर नाभिक होगा, नाभिक के पास में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होंगे जिनके द्रव्यमान इतने होंगे। हाइड्रोजन के पास में जो है नाइट्रोजन, न्यूट्रॉन नहीं होते हैं, केवल प्रोटॉन होता है। अब हम बात करते हैं कि परमाणु जो होता है उसकी परमाणु संख्या जो होती है वो क्या होती है, यानी अब ये छोटी-छोटी बेसिक चीज़ें हैं। परमाणु क्रमांक क्या है, ठीक है, तो परमाणु क्रमांक क्या होता है दोस्तों, तो परमाणु क्रमांक जो है वो नाभिक के अंदर उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या है। ठीक है, तो मैं इंग्लिश में ही लिख रहा हूं नंबर ऑफ प्रोटॉन। ठीक, ये शॉर्टकट देखो, अब ये आपने पढ़ रखा है, बस मैं रिवीजन करवा रहा हूं इसलिए। तो परमाणु क्रमांक हो जाएगा नंबर ऑफ प्रोटॉन, और आप परमाणु क्रमांक को रिप्रेजेंट करते हैं जेड से। ये चीजें आगे आने वाली है इसलिए मैं लिखवा रहा हूं। ठीक, चलिए, तो ये क्या होती है दोस्तों, जेड से रिप्रेजेंट किया जाता है। ऐसे ही न्यूट्रॉन जो है वो भी आपके नाभिक के अंदर उपस्थित होता है, तो आप कह सकते हैं कि न्यूट्रॉन संख्या क्या होती है, तो न्यूट्रॉन संख्या, तो न्यूट्रॉन संख्या है number of neutron, number of neutron, कितने न्यूट्रॉन उसके अंदर उपस्थित है, और इसे कहा रिप्रेजेंट करेंगे हम कैपिटल एन से। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। अब अगर हम प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन को लिखें तो इन दोनों को एक साथ कहा जाता है न्यूक्लियॉन। क्या कहा जाता है? न्यूक्लियॉन इन दोनों को कहा जाता है। ठीक है, इन दोनों को क्या कहा जाता है? न्यूक्लियॉन कहा जाता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को एक साथ अगर हम कहें तो क्या कहेंगे? न्यूक्लियॉन कहेंगे। और न्यूक्लियॉन की जो संख्या होगी वो क्या होगी? Z plus N. क्या होगी? Z plus N. और ये जो Z plus N है ये इक्वल हो जाता है आपके ए के। तो दोस्तों ये ए क्या है सर? तो ये ए है आपका द्रव्यमान संख्या यानी मास नंबर। ये क्या है? द्रव्यमान संख्या। समझ में आ गई बात, क्लियर है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन दोनों को साथ में कहेंगे न्यूक्लियॉन, और जो न्यूक्लियॉन होगा वो क्या होगा भाई? अल्टीमेटली प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन यानी कि Z plus N। तो Z plus N जो है वो इक्वल होता है A के, और A क्या है? तो A है मास नंबर यानी द्रव्यमान संख्या। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि किसी परमाणु के लिए न्यूक्लियॉनों की संख्या को द्रव्यमान संख्या कहा जाता है। ठीक है, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। और अब एक आपका और पॉइंट रह जाता है, वो ये है कि किसी परमाणु का रिप्रेजेंटेशन हम कैसे कर सकते हैं। तो रिप्रेजेंटेशन करने का तरीका है, आप ऐसे कैपिटल एक्स बनाएंगे, एक सेकेंड, आप ऐसे कैपिटल एक्स बनाएंगे और यहाँ लिखेंगे उसका परमाणु, सॉरी उसका द्रव्यमान संख्या, और उसके नीचे लिख देंगे आप जेड यानी उसका परमाणु क्रमांक। या आप इसी को रिप्रेजेंट कर सकते हो, ये आपका एक्स, इधर आप क्रॉस में कर दो ए, इधर कर दो आप जेड। ए और जेड क्या है वो आप सभी लोग जानते ही हैं। ए क्या है हमारा? ए है परमाणु, सॉरी ए क्या है? द्रव्यमान संख्या यानी कि मास नंबर। ये क्या है? द्रव्यमान संख्या।
ठीक है। और ये क्या है? ये है परमाणु क्रमांक, या हम कह सकते हैं परमाणु संख्या, ठीक है। तो ये है परमाणु क्रमांक, तो आप ऐसे रिप्रेजेंट करोगे, ठीक है। और ये एक्स क्या है सर? तो ये जो भी आप तत्व ले रहे हो उस तत्व का प्रतीक है, यानी सिंबल ऑफ द एलिमेंट, ठीक है। तो आपको ये इसलिए याद रखना है कि ऐसा रिप्रेजेंटेशन अभी आपको आगे देखने मिलने वाला है, तो वहां फिर आप कंफ्यूज नहीं हो कि ये क्या दे रखा है, ठीक है। तो नाभिकीय संरचना आपको समझ में आई? अरे नाभिकीय संरचना आपको समझ में आई या नहीं? क्या है नाभिकीय संरचना, जल्दी से बताइए भाई। नाभिकीय संरचना क्या है, न्यूक्लियर स्ट्रक्चर क्या है? तो एक नाभिक है, नाभिक के पास में होगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। नाभिक के अंदर केवल एक हाइड्रोजन जो होता है उसके पास केवल प्रोटॉन है, बाकी सभी के पास प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होते हैं। प्रोटॉन का द्रव्यमान होता है one point six seven four nine into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी और न्यूट्रॉन का द्रव्यमान होता है one point six seven six two into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। परमाणु क्रमांक क्या होता है? तो परमाणु के अंदर उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को हम कहते हैं परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक, जिसे जेड से रिप्रेजेंट किया जाता है। न्यूट्रॉन संख्या क्या है? तो परमाणु के अंदर उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या, जिसे हम कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करेंगे। प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन दोनों को जब जोड़ा जाता है तो इन्हें कहा जाता है न्यूक्लियॉन, यानी हम ये कह सकते हैं नाभिक में क्या उपस्थित होते हैं, तो नाभिक में न्यूक्लियॉन उपस्थित होता है, ठीक है। फिर दोस्तों बात करते हैं आगे, तो आपका न्यूक्लियॉन मतलब क्या हो गया, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। तो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या, इसे हम जो है दोस्तों क्या कहेंगे, इसे हम न्यूक्लियॉन तो कहते ही हैं, लेकिन न्यूक्लियॉनों की संख्या को हम कह सकते हैं द्रव्यमान संख्या उस एटम की। क्या कह सकते हैं, द्रव्यमान संख्या कहते हैं, और द्रव्यमान संख्या को हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये पूरा समझने के बाद हमारे काम की चीज आई कि हम किसी भी तत्व को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आप दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एक्स लिख लीजिए, उसके ऊपर एक ही साइड में ए और नीचे लिख देंगे जेड, या क्रॉस में ए और जेड लिख सकते हैं। समझ में आई बात, क्लियर है? चलिए, तो ये होता है केल कंप्लीट। अब हम बात करेंगे आगे कुछ इंपॉर्टेंट परिभाषाओं के ऊपर, ठीक है। चलिए, तो आप लिखिए कुछ, एक सेकेंड, कुछ कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं, ठीक है, सम इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस के बारे में हम बात करने वाले हैं। कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है, जैसे कि हमारे आइसोटोप क्या है, आइसोबार्स क्या होते हैं, आइसो आइसोमर्स क्या होते हैं, फिर आपके जो है हम ये कह सकते हैं आइसोटोन्स क्या होते हैं, मिरर न्यूक्लियाई क्या होती है, क्योंकि ये चीज़ आगे अभी हमारे जो है काम आने वाली है, इसलिए। ठीक, चलिए तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, तो सबसे पहले आप टॉपिक डालिए कि समस्थानिक यानी आइसोटॉप्स। किसकी बात कर रहे हैं? समस्थानिक। ठीक, समस्थानिक यानी कि हम कह सकते हैं आइसोटॉप्स। देखिए अब आइसोटॉप्स की बात करते हैं तो आइसोटॉप्स है क्या? आइसोटॉप्स ऐसे परमाणु कहलाएंगे दोस्तों जिनके अंदर प्रोटॉनों की संख्या तो होगी सेम, ठीक है, तो आप लिख लीजिए प्रोटॉन की संख्या समान, लेकिन लेकिन द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या यानी कि ए, ठीक है, ब्रैकेट में लिख रहा हूं, तो द्रव्यमान संख्या भिन्न होती है, भिन्न होती है। समझ में आ गई बात? तो प्रोटॉन की संख्या समान होती है लेकिन उसके जो द्रव्यमान संख्या है वो होती है भिन्न। अब इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं एक, ताकि आपको समझ में आ जाएगा। जैसे देखिए 16 ऑक्सीजन 8, ठीक है, ऐसे ही 17 ऑक्सीजन 8 और ऐसे ही 18 ऑक्सीजन 8। तो इन तीनों की अगर हम परमाणु संख्या यानी कि जो देखो आपकी ये रही, ये परमाणु संख्या 8 8 8 है, और परमाणु संख्या ही क्या होती है भाई, उसके अंदर उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या। तो प्रोटॉनों की संख्या तो सेम है, लेकिन द्रव्यमान संख्या देखें तो देखो कितनी है, 16, 17 और 18। तो ये द्रव्यमान संख्या अलग-अलग कैसे है सर? तो द्रव्यमान संख्या जो है वो अलग इसलिए है क्योंकि इसके अंदर प्रोटॉन की संख्या सेम है लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न है, इसलिए। समझ में आ गई बात? तो ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है। तो ये जो आइसोटोप्स होते हैं दोस्तों, ये सभी अपनी परमाणु संख्या समान होने की वजह से रासायनिक गुणधर्म जो इनके होते हैं, यानी केमिकल प्रॉपर्टीज जो होती है वो इन तीनों की सेम होगी। भाई चाहे 16 ऑक्सीजन वाला ले, चाहे 17 वाला ले, चाहे 18 वाला ले, तीनों ऑक्सीजन्स की रासायनिक गुणधर्म जो होगा वो समान ही होता है। तो हम अगर इन्हें अलग करना चाहते हैं, सपोज करिए, तो इन्हें अलग करने के लिए पृथक करने की विधि, पृथक करने की विधि, तो अलग करने की जो विधि है, पृथक करने की विधि है, उसे कहा जाता है द्रव्यमान स्पेक्ट्रोग्राफ। ठीक है, द्रव्यमान स्पेक्ट्रोग्राफ, स्पेक्ट्रोग्राफ। समझ में आ गई बात, क्लियर है? ये मैं वापस लिख देता हूं, द्रव्यमान स्पेक्ट्रोग्राफ। ठीक है, तो अगर आपको कहा जाए कि समस्थानिक अलग करने हैं कैसे करेंगे, तो हम क्या करेंगे, द्रव्यमान स्पेक्ट्रोग्राफ विधि जो है उसका उपयोग करेंगे। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? तो इसको आप याद रखिएगा। दूसरी डेफिनेशन आ जाती है आपके दोस्तों किसकी, तो वो है समभारिक। समभारिक, समभारिक का मतलब है आइसोबार्स। ठीक है, ये आइसोबार्स, इसमें क्या होगा सर, तो आइसोबार जो होंगे इनके अंदर प्रोटॉन की संख्या भिन्न, प्रोटॉन की जो संख्या होगी वो भिन्न होगी, लेकिन द्रव्यमान संख्या समान होती है। ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा कि समस्थानिक में तो क्या होती है, प्रोटॉनों की संख्या सेम होती है लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न होती है। और समभारिक के अंदर क्या होता है, प्रोटॉन की संख्या तो जो है भिन्न होगी लेकिन द्रव्यमान संख्या जो है वो सेम होती है। इसके भी उदाहरण देख सकते हैं आप, जैसे अगर इसका एग्जाम्पल दिया जाए तो आपके आ जाता है चौदह कार्बन छः और एक आ जाता है चौदह नाइट्रोजन सात। इन दोनों का देखो भार चौदह चौदह, द्रव्यमान का मतलब भार ही है भाई एक तरह से। तो द्रव्यमान तो कितना है देखो, इसका भी चौदह इसका भी चौदह, तो सेम है। लेकिन प्रोटॉन की संख्या देखो, इसमें छः है इसमें सात है, तो इनको हम क्या कहेंगे, समबारिक कहेंगे। और इनको पृथक करने की विधि जो है, मैं यहाँ लिख रहा हूं, पृथक करने की विधि। तो पृथक करने की इसके लिए जो विधि आप उपयोग में लेंगे वो हो जाएगी आपके रासायनिक विधि, यानी कि केमिकल मेथड से ही आप इन दोनों को अलग कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि इन दोनों के केमिकल्स का जो रिएक्शन वगैरह होगी वो डिफरेंट होगी, तो रासायनिक विधि इसमें आसानी से काम कर जाएगी। ठीक है, यहाँ पर रासायनिक विधि काम क्यों नहीं कर रही? क्योंकि इन तीनों की रासायनिक जो गुणधर्म होंगे वो सेम होंगे इसलिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आ जाता है समबारिक के बाद में आपके डेफिनेशन, वो आती है सम न्यूट्रॉनिक्स। क्या? सम न्यूट्रॉनिक। सम न्यूट्रॉनिक को इंग्लिश में आप कह सकते हैं आइसोटोन्स, आइसोटोन। ठीक है, समझ में आ गई बात। अब देखिए सम न्यूट्रॉनिक यानी आइसोटोन, और सामने ही पता चल रहा है सम न्यूट्रॉनिक यानी कि न्यूट्रॉनों की संख्या तो होगी सेम, न्यूट्रॉन की संख्या समान, लेकिन लेकिन प्रोटॉन व द्रव्यमान संख्या ए भिन्न होते हैं। ठीक है, तो सम न्यूट्रॉनिक क्या है दोस्तों? सम न्यूट्रॉनिक के अंदर क्या होगा कि न्यूट्रॉन की संख्या तो जो है वो सेम होगी, लेकिन प्रोटॉन और द्रव्यमान संख्या ए जो है यानी न्यूक्लियनों की जो संख्या है वो भिन्न भिन्न होती है। जैसे इसके भी एग्जाम्पल आपको देखने को मिल सकते हैं, तो आपका एग्जाम्पल लेते हैं जैसे तेरह कार्बन छः व चौदह नाइट्रोजन सात। देखो तेरह में से छः गए तो सात, चौदह में से सात गए तो सात, दोनों में न्यूट्रॉनों की संख्या सेम है। ठीक है, चलिए पृथक करने की पृथक करने की विधि। तो इसको पृथक करने के लिए चाहे तो आप जो है स्पेक्ट्रोग्राफ विधि यूज करें, चाहे आपकी इच्छा करें तो आप जो है आप रासायनिक विधि भी यूज कर सकते हैं। तो स्पेक्ट्रोग्राफ या रासायनिक विधि, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो सम न्यूट्रॉनिक यानी आइसोटोन्स को जो है अगर हमें पृथक करना हो, दो आइसोटोन्स मिक्स करके दे दिए, जैसे ये तेरह सी सिक्स और चौदह नाइट्रोजन सात, ये दोनों मिक्स करके दे दिए। अब इनको अगर पृथक करना है तो आप कैसे करेंगे? तो इनको अलग करने के लिए आप जो है कौन सी विधि यूज कर सकते हैं, या तो आप स्पेक्ट्रोग्राफ विधि यूज करें या आप रासायनिक विधि भी यूज कर सकते हैं। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट डेफिनेशन की और, और नेक्स्ट डेफिनेशन आ जाती है आपके कि प्रतीप या दर्पण नाभिक, प्रतीप या दर्पण नाभिक यानी मिरर न्यूक्लियाई। क्या? मिरर न्यूक्लियाई। तो हम बात कर रहे हैं अब किसकी? प्रतीप या दर्पण नाभिक के बारे में। तो ये जो आपका प्रतीप या दर्पण नाभिक होते हैं, ये ऐसे नाभिक होते हैं जिसके अंदर द्रव्यमान संख्या यानी ए तो समान, जो आपकी द्रव्यमान संख्या है यानी न्यूक्लियनों की संख्या है वो तो समान होती है, सम, तो समान, परंतु आपके प्रोटॉन व न्यूट्रॉन, प्रोटॉन व न्यूट्रॉन संख्या परस्पर परस्पर परिवर्तित। इसका क्या मतलब है अभी समझा रहा हूं। परस्पर परिवर्तित है, ठीक है। परस्पर परिवर्तित का मतलब होता है कि अगर आपका जो है इंटरचेंजेबल होती है, इंटरचेंजेबल का मतलब इसके अंदर प्रोटॉन की संख्या तो उसके अंदर न्यूट्रॉन की संख्या, उसके अंदर न्यूट्रॉन की वो उसके अंदर प्रोटॉन की। जैसे एग्जांपल देखेंगे हम, जैसे तो आप देखेंगे कि सेवन बेरिलियम फोर एक ये है और एक है सेवन लिथियम थ्री। तो देखो इसके अंदर हम बात करते हैं जेड की, कितना है चार, यानी प्रोटॉन की संख्या तो है, और न्यूट्रॉन की संख्या की बात की जाए तो द्रव्यमान संख्या, देखो भाई द्रव्यमान संख्या क्या होती है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन बराबर द्रव्यमान संख्या। तो द्रव्यमान सेवन है और प्रोटॉन की संख्या चार है, तो न्यूट्रॉन कितने होंगे, तीन। ऐसे ही अब इसके अंदर देखिए लिथियम वाले में तो जेड कितना है तीन, तो नाइट्रोजन सॉरी न्यूट्रॉन कितने हो जाएंगे चार। तो देखो इसके जेड की संख्या चार है, इसमें न्यूट्रॉन की, इसमें जे न्यूट्रॉन तीन है, इसमें जेड तीन हो गया, तो ये इंटरचेंजेबल है ना, ये ये हो गया, ये ये हो गया, चेंज हो गया इधर से उधर। तो इसको हम कहेंगे ऐसे जो परमाणु होंगे उनको हम कहेंगे ये एक दूसरे के दर्पण नाभिक है, यानी मिरर न्यूक्लियाई है। समझ में आ गई बात, क्लियर है? चलिए अब एक लास्ट डेफिनेशन रही है, उसके बाद में आपका ये बेसिक होता है कंप्लीट। तो नेक्स्ट डेफिनेशन आ जाती है आपके क्या, सम अवयवी। सम अवयवी यानी कि आइसोमर्स। क्या सम अवयवी का मतलब होता है आइसोमर्स, ठीक है। अब आइसोमर्स क्या होंगे, तो आइसोमर्स ऐसे नाभिक होते हैं जिसके अंदर दोस्तों ए व जेड समान, यानी कि द्रव्यमान संख्या और प्रोटॉनों की संख्या तो समान होगी, किंतु जो इनका रेडियो एक्टिव गुण होगा, रेडियो एक्टिव गुण, वो रेडियो एक्टिव गुण जो होगा दोस्तों वो भिन्न होगा, भिन्न होगा। समझ में आ गई बात? ये चीज आप लोगों को याद रखनी है कि आइसोमर्स यानी समअवयवी क्या होते हैं, तो ए और जेड यानी कि द्रव्यमान संख्या और प्रोटॉनों की संख्या तो होगी सेम, लेकिन ऐसे परमाणु जिनका रेडियो एक्टिव गुण जो होगा वो भिन्न हो जाएगा, तो हम उनको क्या कहेंगे, आइसोमर्स यानी कि समअवयवी कहेंगे। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? तो ये थी कुछ बेसिक डेफिनेशंस, ठीक। चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों आपके नाभिक का जो आमाप है यानी कि न्यूक्लियर साइज के बारे में बात करेंगे। तो आप अब टॉपिक डालिए नाभिक का, नाभिक, एक सेकेंड राइटिंग थोड़ा सा टॉपिक डालिएगा, नाभिक एक सेकंड एक सेकंड, हम्म, नाभिक का आमाप, ठीक है, यानी कि न्यूक्लियर साइज के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों न्यूक्लियर साइज के बारे में बात करें, अब साइज क्या होती है वो आपको पता ही है। किसी भी न्यूक्लियर की साइज हम कैसे पता चला सकते हैं, अगर उसकी हमें रेडियस पता चल जाए तो। जो नाभिक होता है उसकी इफेक्टिव रेडियस की अगर बात की जाए तो उसकी रेडियस होती है R is equal to R naught A की पावर वन बाय थ्री। इस फॉर्मूले से आप किसी नाभिक की रेडियस निकाल सकते हो, जहां पर ये ए क्या है, तो जो भी आप परमाणु लेंगे उस परमाणु का द्रव्यमान संख्या, ठीक है, ये तो क्या है, द्रव्यमान संख्या, क्लियर है। और ये are not क्या है, तो ये are not है आपका नियतांक यानी कि कांस्टेंट, ठीक है। तो इसकी वैल्यू भी होगी, हाँ बिल्कुल इसकी वैल्यू है वन पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर, ठीक है। तो आपके आमाप क्या हो जाएगा, साइज क्या हो जाएगी, R is equal to R naught A की पावर वन बाय थ्री, जिसमें are not है कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू होती है वन पॉइंट टू इंटू टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर। और आपको यहाँ पर बता दूँ, ये जो टेन की पावर फिफ्टीन मीटर है माइनस का, ये क्या होता है, एक फर्मी होता है। क्या होता है, एक फर्मी, ठीक है, जिसे हम रिप्रेजेंट करते हैं वन एफ एम से, ठीक है, क्लियर है। तो ये आपको याद रखना है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि R naught is equal to होता है वन पॉइंट टू एफ एम, कितना होता है, one point two small F M, clear है। ये बात आपको याद रखनी है। और क्या याद रखना है, तो दोस्तों और आपको याद रखना है कि इस नाभिक का आयतन क्या होता है। तो इसके लिए मैं इसको थोड़ा सा शिफ्ट कर रहा हूँ, फिर मैं आपको नाभिक भी बता देता हूँ। ये हो गया इसका आमाप कंप्लीट, ठीक है। चलिए, टेक्नोलॉजी भी कितनी शानदार है ना, देखो कहीं भी किसी को भी हटा रहे हैं, कहीं भी लिख सकते हैं। फिर ये लो, ये, ये आ गया। अब हम बात कर रहे हैं इसके आयतन की।
तो नाभिक है क्या? गोला। गोले का आयतन होता कितना है? Four by three pi R cube, ठीक है, यही होता है। तो इसका मतलब इसका आयतन कितना हो जाएगा? तो फोर बाय थ्री पाई और आर की जगह आ जाएगा ये आर नॉट ए की पावर वन बाय थ्री, यानी कि हो जाएगा आर नॉट का क्यूब इंटू ए। तो हम ये कह सकते हैं कि देखो ये सब कुछ कांस्टेंट है, केवल और केवल जो आपका इसका आयतन है वो किस पे डिपेंड करेगा? तो इसका आयतन केवल और केवल इसकी द्रव्यमान संख्या पर डिपेंड करेगा, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। तो ये हो गया न्यूक्लियर साइज भी आपका कंप्लीट। अब हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट जो यूनिट है उसके बारे में, और उसे कहते हैं परमाणु द्रव्यमान मात्रक, atom sorry atomic mass unit. और ये इसलिए काम की है कि आप देखिए इधर आपके एग्जाम में आया हुआ है। कैसे आया है सर? ऐसा कोई यूनिट पूछेगा क्या? हाँ पूछिए, देखो देखो इधर देखो, ये देखिए सभी ए एम यू में है। देखो स्पष्ट बोला है ना, क्या बोला है देखो इधर, सभी ए एम यू में है, यानी all in atomic mass unit. और आंसर किस में आया है? जूल में। आंसर किस में आया है? जूल में। तो ये जो एटॉमिक मास से, क्या एटॉमिक मास से आपका इसके अंदर कैसे कन्वर्जन होगा उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। समझ में आई बात? अरे समझ में आई क्या बात? तो हम यही सीखने जा रहे हैं कि A M U atomic mass unit से आप जूल में, जूल को मे, mega electron volt, kilo electron volt में कैसे कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि देखो सब दिया हमेशा ए एम यू में ही होगा, लेकिन आंसर आ रहा होगा कभी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, कभी मेगा में, कभी जूल में। तो ये हम सीखने जा रहे हैं अब, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा और ध्यान लगाकर लिखिएगा भी। चलिए तो अब आप टॉपिक डालिए क्या? परमाणु द्रव्यमान मात्रक, परमाणु द्रव्यमान मात्रक यानी कि एटॉमिक मास यूनिट, ठीक है, जिसे आप डायरेक्ट यू से भी प्रदर्शित कर सकते हो। तो यू से भी प्रदर्शित। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए याद रखना कि कहीं जगह पर आपको यू मिलेगा, कहीं पर डायरेक्ट पूरा लिखा हुआ होगा ए एम यू. ठीक, समझ में आ गई बात। अब देखो दोस्तों, जो एक ए एम यू होता है या यू, एक एटॉमिक मास यूनिट जो होती है वो किसके इक्वल होती है? तो वो आपके इक्वल होती है कार्बन बारह जो परमाणु है उसका द्रव्यमान, कार्बन बारह परमाणु का द्रव्यमान बट्टे बारह से डिवाइड, तब जो वैल्यू आती है, और इसका जो द्रव्यमान है वो होता है one point nine nine two six into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स के जी में, और बट्टे जब आप इसे बारह से डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा कितना, one point six six zero five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। ये है आपके वन यू की वैल्यू। किसकी वैल्यू है? एक यू बराबर इतना होता है। कितना होता है? One point six six zero five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। ये याद रखिएगा कि एक एटॉमिक मास यूनिट बराबर कितना होता है, one point six six zero five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। अब इस एटॉमिक मास यूनिट तो हमें किलोग्राम में दे रखी है, इस किलोग्राम को हम कैसे एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं ये चीज़ आपको मैं बताने जा रहा हूँ। तो आप लोग सभी जानते ही हैं कि आइंस्टीन के द्वारा, जिसे हम आइंस्टीन इक्वेशन भी कहते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि आइंस्टाइन जो महोदय हैं, उन आइंस्टाइन महोदय ने क्या कहा था? तो आइंस्टाइन महोदय ने एक दिया था द्रव्यमान ऊर्जा समतुल्यता। क्या? द्रव्यमान ऊर्जा समतुल्यता, यानी एनर्जी और मास जो है वो एक दूसरे के इक्विवेलेंट है, तुल्य है एक दूसरे से। कैसे? तो इन्होंने फॉर्मूला दिया था कि E बराबर यानी एनर्जी बराबर होता है द्रव्यमान गुणा प्रकाश की स्पीड का स्क्वायर, E बराबर एम सी स्क्वायर होता है। ये फॉर्मूला दिया था। इस फॉर्मूले से अब हम निकालेंगे इस मास से, इस मास के अंदर कितनी एनर्जी है वो।
तो एनर्जी इज इक्वल टू, जब आप एम की वैल्यू पुट करेंगे एक यू कितना one point six six zero five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन और सी की वैल्यू कितनी होती है तीन इंटू दस की घात आठ का स्क्वायर, और जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा one point four nine two four into ten की पावर माइनस टेन जूल आएगा। ठीक है, एनर्जी। और जब आप जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना चाहते हैं, जूल टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो one point six zero two into ten की पावर माइनस नाइनटीन का भाग। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है कि अगर आपसे कहा जा रहा है कि आपके पास में जूल में एनर्जी है और उसे आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करो, तो आप उसको कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, one point six zero two into ten की पावर माइनस नाइनटीन जो है उसका डिवाइड कर दोगे। तो हमारे एनर्जी में जब हम डिवाइड कर देते हैं तो कितना आ जाता है, nine thirty one point five mega electron volt. ये बात आपको याद रखनी है कि एक एटॉमिक मास यूनिट यानी कि वन यू के अंदर कितनी एनर्जी होती है, तो नौ सौ इकतीस पॉइंट पाँच मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। अगर जूल में पूछे तो कितनी होती है, one point four nine two four into ten की पावर माइनस टेन जूल होती है। ये बात आप लोगों को याद रखनी है। साथ ही साथ हम जो है दोस्तों एक और फॉर्मूला याद रखेंगे कि एक यू बराबर होता है nine thirty one point five mega electron volt upon में सी स्क्वायर। समझ में आई बात? तो एक यू बराबर कितना होता है, नौ सौ इकतीस पॉइंट पाँच इंटू सॉरी नौ सौ इकतीस पॉइंट पाँच बट्टे सी स्क्वायर। और ये हमारे काम कब आया था, तो ये मेरे एग्जाम में काम आया था दो हज़ार अठारह के अंदर। तो ये आपके भी काम आएगा कब, दो हज़ार बाईस के अंदर जब एग्जाम दोगे तब ये क्वेश्चन ऐसा ये फॉर्मूला काम आएगा, क्योंकि हमें कन्वर्जन अगर नहीं आया तो हम फाइनल आंसर तक नहीं पहुंच पाएंगे। इसलिए ये जो दो तीन कन्वर्जन मैंने लिखवाए हैं ये आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? तो अब हमने जो अभी तक पढ़ा है वो पूरा का पूरा बेसिक है ओनली।
जो टॉपिक दे रखे हैं ना, द्रव्यमान क्षति, नाभिकीय बंधन ऊर्जा, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, वो तो पढ़ा ही नहीं अभी तक। जो पढ़ा है वो तो सिर्फ मैंने आपको बेसिक समझाया है कि आपको इस चैप्टर में किसके इर्द गिर्द घूमना है। तो ये जब सब चीज़ें याद है तो आप इजीली अब टॉपिक को समझ पाएंगे। ठीक है, चलिए तो अब हम बात करते हैं द्रव्यमान क्षति के बारे में। तो आप टॉपिक डालिए, अब आपके सिलेबस का टॉपिक है क्या? द्रव्यमान क्षति। और द्रव्यमान क्षति का मतलब होता है मास डिफेक्ट। क्या होता है? मास डिफेक्ट। इसके बारे में बात करते हैं कि ये मास डिफेक्ट है क्या। ठीक, तो इसके बारे में, मास डिफेक्ट के बारे में हम बात करेंगे अगली वीडियो के अंदर। क्यों? क्योंकि अभी आज हमने बेसिक समझ लिया, तो अब बेसिक को जब आप रिवाइज करके आ चुके होंगे तो आपको बहुत अच्छे से मास डिफेक्ट समझ में आएगा। और कल मास डिफेक्ट और द्रव्यमान ना, सॉरी नाभिकीय बंधन ऊर्जा दोनों एक साथ कंप्लीट हो जाएंगे ऐसी ही एक वीडियो में। और अगली वीडियो में तो मैंने जैसा चार दिन बोला उसकी जगह हो सकता है ये टॉपिक आपका तीन दिन में ही पूरा हो जाए, क्योंकि मैंने सोचा था बेसिक कम से कम दो दिन लेगा, लेकिन बेसिक ने एक दिन में ही अपना जो है काम निपटारा कर दिया है। तो अब हम मिलेंगे अगली वीडियो के अंदर। आज का ये लेक्चर कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों, क्योंकि आपके मोटिवेशन से ही हमें आगे बढ़ने का मौका मिलता है और हमें भी जो है मन में एक खुशी मिलती है कि हाँ हमारे स्टूडेंट हमारी वीडियो देखना चाहते हैं। तो प्लीज़ आप जो है अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी ज़रूर किया करें, क्योंकि हमने आज तक देखा होगा आपको पूरा कोर्स करवा दिया लेकिन एक रुपया भी चार्ज किसी से नहीं लिया है। सिर्फ और सिर्फ नोट्स अगर कोई परचेज कर रहा है तो हमने आपसे जो है पैसे लिए हैं, बाकी हमने एक रुपया भी नहीं लिया। तो प्लीज़ आप लोगों का मोटिवेशन हमारे लिए बहुत काम करता है, तो आप फीडबैक और वो ज़रूर दिया करें। ठीक है, चलिए, और वीडियो लाइक करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलें। आज का लास्ट मोटिवेशन के साथ हम इस सेक्शन को जो है कंप्लीट करते हैं कि मंजिल कितनी भी दूर क्यों ना हो, मंजिल कितनी भी दूर क्यों ना हो, पर हिम्मत मत हारिए, क्योंकि पहाड़ों से निकली नदी ने, क्योंकि पहाड़ों से निकली नदी ने कभी किसी समुंदर का रास्ता नहीं पूछा। जिस प्रकार से दोस्तों नदी कभी भी समुद्र का रास्ता नहीं पूछती है, वो खुद अपना रास्ता बना करके समुद्र तक पहुंचती है। तो वैसे ही आपको अब लोगों को नहीं पूछना है कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, आपको मेहनत करके अपने खुद के दम पर lab Assistant की पोस्ट तक पहुंचना है। ठीक है, love you all of you, take care and thank you so much, bye.